आप लोग बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बारे में कितना जानते हैं? बस यही कि वे भारतीय संविधान के निर्माता हैं। नहीं, सच्चाई तो ये है कि वे आधुनिक भारत के निर्माता भी हैं। मैं आपको इसके बारे में विस्तार से बताने जा रही हूँ। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने भारत में नदी घाटी परियोजनाओं के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उनका मानना था कि सिंचाई और बाँध निर्माण कृषि उत्पादकता बढ़ा सकते हैं, रोज़गार पैदा कर सकते हैं और ग्रामीण क्षेत्रों के लिए बिजली प्रदान कर सकते हैं। इन परियोजनाओं से आज पूरे भारत में फ़ायदा मिल रहा है। डॉक्टर अंबेडकर ने भारतीय रिज़र्व बैंक और भारत में वित्त आयोग की स्थापना में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, जिनका भारत के आर्थिक विकास पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ा है। डॉक्टर अंबेडकर के मार्गदर्शन में ही directive principles of state policy में श्रम अधिकारों और सुरक्षा को सुनिश्चित किया गया था। इस प्रावधान ने भारत में कई श्रम कानूनों को लागू करने का मार्ग प्रशस्त किया, जैसे कारखाना अधिनियम 1948, जो काम के घंटों में कमी का प्रावधान करता है, और मातृत्व लाभ अधिनियम 1961, जो महिला श्रमिकों को मातृत्व लाभ प्रदान करता है। डॉक्टर अंबेडकर ने भारत में श्रमिकों के लिए सवैतनिक अवकाश शुरू करवाया, जिसमें प्रत्येक कर्मचारी प्रति वर्ष कम से कम पंद्रह दिनों के सवैतनिक अवकाश का हकदार होगा। डॉक्टर अंबेडकर ने कहा था कि भारत का आर्थिक विकास केवल तकनीकी और व्यावसायिक शिक्षा के प्रचार के माध्यम से प्राप्त किया जा सकता है, जिसके आधार पर भविष्य में आईआईटी और आईआईएम की स्थापना हुई। डॉक्टर अंबेडकर ने रोज़गार कार्यालयों की स्थापना के लिए रोज़गार कार्यालय अधिनियम की शुरुआत की, जिसमें सार्वजनिक क्षेत्रों द्वारा किसी भी नौकरी की रिक्तियों के बारे में रोज़गार कार्यालयों को सूचित करना अनिवार्य कर दिया गया था। उनके द्वारा पेश किए गए हिंदू कोड बिल ने तो हम महिलाओं की किस्मत ही बदल दी। आज हमें अधिकार और सुरक्षा बाबा साहब की वजह से ही प्राप्त है। उनकी वजह से ही हम महिलाओं को भी वोट डालने का अधिकार मिल गया था, जबकि अमेरिका में यह अधिकार बहुत बाद में मिला।